हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि ब्याने वाली व दूध देने वाली यानी जो मिल्किंग हो रही है जी गाय भैंस की, उसको कैल्शियम जेल कितनी देनी चाहिए। क्योंकि बहुत से इस तरह के जो कमेंट्स मेरे पास बार बार आते हैं कि सर जो ब्याने वाली है या डिलीवरी होने वाली है उस समय हम उस पशु को कैल्शियम जेल कितनी दें या देना सही है, या जो दूध देने वाली जो गाय है उसको कैल्शियम जेल कितनी मात्रा में हम दें और कितने दिन दे सकते हैं जो सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिले। तो आज की वीडियो के अंदर इसके बारे में बताया जाएगा। जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल ऑल ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि जो कोई भी कैल्शियम जेल हो, जिस प्रकार से Microcal जेल है जो माइक्रोलेप्स की है, इसी तरह से जो कारगिल की आती है Cal up gel है, यानी बहुत जो इस तरह की 300 ग्राम और 350 ग्राम के अंदर ये जो जेल आती है। इस जेल को आपको देना क्या है, जब यदि आपको ब्याने वाली गाय हो या भैंस हो तो आपको लग रहा है कि ये कमज़ोर है, रही बात आपको लग रहा है कि इसमें कैल्शियम की डेफिशिएंसी होती है, मैग्नीशियम या फास्फोरस की डेफिशिएंसी होती है, तो उसके बचाव के तौर पर आप ये 300 ग्राम जेल ब्याने से पहले, आपको लग रहा है कि ये ब्याने वाली है तो ब्याने से पहले भी आप एक साथ दे सकते हैं। जैसे यदि उसकी डिलीवरी होती है तो उसके बाद में आप एक जेल दे सकते हैं और उसके बाद में आप 12 से 24 घंटे के अंतराल में एक जेल और पिला सकते हैं, यानी 300-300 ग्राम। कहने का मतलब है कि एक साथ आप तीन जेल का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे एक आपने पहले की, एक बाद में की ब्याने से और एक दूसरे दिन की। इसी तरह से यदि आपको जो दूध देने वाली जो गाय भैंस हैं जिनकी दूध की मात्रा अच्छी लेना चाहते हैं या दूध की कमी हो गई है या कैल्शियम मैग्नीशियम फास्फोरस की डेफिशिएंसी हो गई है या अचानक उसमें दूध की मात्रा कम हो गई है, यानी अचानक जिसमें दूध की मात्रा कम हो गई है, तो आप दूध बढ़ाने के तौर पर या पशु की एनर्जी के तौर पर, पशु को कमजोरी से उबारने के तौर पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो भी आप बीच में आप लगातार तीन बोतल से लेकर के चार बोतलें, तीन दिन से लेकर के चार दिन तक आप कंटिन्यूटिव कैल्शियम जेल दे सकते हैं। ये जो एक कैल्शियम जेल देने से आपको इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा, यदि आप कम से कम तीन और ज़्यादा से ज़्यादा चार कैल्शियम जेल आप अपनी जो गाय भैंस हैं उनको एक साथ एक एक दिन छोड़कर या 24-24 घंटे के अंतराल में दे सकते हैं। और ब्याने से पहले दे रहे हैं तो एक जो लग रहा है कि ब्याने से कुछ समय पहले और एक ब्याने के बाद में, ताकि आप अपनी गाय भैंस को मिल्क फीवर है, जिन पशुओं का जो जेर नहीं डालती है या अदर कोई दिक्कत ना हो जाए, या वैसे कैल्शियम जेल के बारे में मेरे चैनल पर डिटेल से वीडियो बनी हुई है कि ये क्या क्या काम करती है, तो उसी तरह से आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि कैल्शियम जेल कितनी और कब कैसे कितनी मात्रा में देना सही है। देना कितना है, 300 ग्राम आपको एक साथ देनी है, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है अच्छी लगी है तो पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको इस चैनल पर ऐसी मिलती रहेंगी। Thanks, धन्यवाद।